Congress और इंडी अलायंस देश की अखंडता और देश की एकता को तोड़ते रहे हैं। श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में समंदर में एक टापू है, एक द्वीप है, katchatheevu. देश आजाद हुआ तब हमारे पास था। Congress ने चार पांच दशक पहले कह दिया कि ये द्वीप तो गैर जरूरी है, फालतू है, यहां तो कुछ होता ही नहीं है। ये Congress के लोगों ने, इंडिया अलायंस के साथियों ने Maa Bharti का एक अंग काट दिया। आज मैं पूरे देश को बताना चाहता हूं कि कैसे Congress और इंडी अलायंस देश की अखंडता और देश की एकता को तोड़ते रहे हैं। आज ही Congress का ये एक और देश विरोधी कारनामा देश के सामने आया है। तमिलनाडु में भारत के समुद्री तट से कुछ दूर, कुछ किलोमीटर दूरी पर श्रीलंका और तमिलनाडु के बीच में समंदर में एक टापू है, एक द्वीप है, katchatheevu. अलग-अलग नाम भी लोग बोलते हैं, katchatheevu. ये द्वीप सुरक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। देश आजाद हुआ तब हमारे पास था और ये हमारे भारत का अभिन्न अंग रहा है। लेकिन Congress ने चार पांच दशक पहले कह दिया कि ये द्वीप तो गैर जरूरी है, फालतू है, यहां तो कुछ होता ही नहीं है। और ये कहते हुए Maa Bharti का एक अंग आजाद भारत में ये कांग्रेस के लोगों ने, इंडिया अलायंस के साथियों ने Maa Bharti Ka Ek Ang Kaat Diya और भारत से अलग कर दिया। देश कांग्रेस के रवैये की कीमत आज तक चुका रहा है। भारत के मछुआरे मछली पकड़ने के लिए समंदर में जाते हैं, तमिलनाडु के हैं, केरल के हैं, पुडुचेरी के हैं, तेलंगाना के हैं, आंध्र के हैं, इस द्वीप की तरफ जाते हैं तो इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है, उनकी बोट को कब्जा कर लिया जाता है। ये कांग्रेस के पाप का परिणाम है कि हमारे मछुआरे आज भी सजा भुगतते चले जा रहे हैं। और कांग्रेस पार्टी इतनी बड़ी उनकी पाप के जब बात आती है तो कांग्रेस की बोलती बंद हो जाती है। डीएमके जैसे दल जो कांग्रेस के साथी हैं, वे भी मुंह पे ताला लगा करके बैठ जाते हैं।
If you like this video, then like, share and subscribe to ET Now.